आज हमने एक समीक्षा बैठक रखी थी अपने सभी चीफ मेडिकल ऑफिसर्स के साथ, सभी ज़िलों के। साथ में जो major main hospital, civil hospitals हैं, उनके मेडिकल सुपरिंटेंडेंट भी साथ में जुड़े थे और जो छः हमारे मेडिकल कॉलेजेस हैं उनके प्रिंसिपल्स और एमएस वगैरह भी जुड़े हुए थे और साथ में कुछ अन्य विशेषज्ञ भी थे। प्लस हमारे एनएचएम के जो कंसर्न्ड अधिकारी हैं, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज, वो सभी जुड़े हुए थे। चर्चा का विषय था कि किस प्रकार से जैसे विश्व में इस वक्त corona के केसेस बढ़ रहे हैं, नए वेरिएंट्स का पता चला है कि ऐसे प्रचलन में हैं, तो उसके बारे में हमने चर्चा की थी कि हमें क्या करना चाहिए। हाल ही में भारत सरकार ने एक मार्गदर्शन हमें दी थी दो दिन पहले ही कि हम जीनोम सीक्वेंसिंग बढ़ाएं ताकि ये पता चले कि अगर वेरिएंट नया कोई आ रहा है तो तुरंत उस पकड़ में आएगा। तो उस सिलसिले में हमने बैठक की। तीन चार मुद्दे जो अहम उभर कर आए, एक तो ये कि अभी हम अनुरोध ही कर रहे हैं सभी व्यक्तियों से जो प्रदेश के अंदर या बाहर से प्रदेश के अंदर आ रहे हैं कि आप कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर अपनाएं और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें और साथ में जो मास्क वो उसका उपयोग करें ताकि प्रिकॉशनरी तौर पर अगर कहीं अचानक ये फैलता है तो उसमें आपको ना जकड़े और ये रोकथाम भी जल्दी से हो जाए। दूसरा, हमने देखा कि वैक्सीनेशन में कमी आई है क्योंकि हाल ही में पिछले कई दिनों से number of cases of Covid घटता गया है। इस कारण से लोगों में एक थोड़ा सा लैक्सिटी आया हुआ है कि शायद आवश्यकता नहीं है। तो हमने आग्रह सभी से किया जिन्होंने प्रिकॉशनरी डोज नहीं ली है कि वो बढ़ चढ़ कर आएँ और अपने प्रिकॉशनरी डोज भी लें। तीसरा, हमने ये देखा कि जो हमारा टेस्टिंग है वो आरटीपीसीआर में बढ़ाने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर जीनोमिक सीक्वेंसिंग करना है तो वो आरटीपीसीआर के टेस्ट के बेसिस पे ही करना होगा। तो उसके लिए हमने सभी से ये इंस्ट्रक्शंस दी है कि तुरंत कार्रवाई करें और आरटीपीसीआर बढ़ाएं और रैट की जगह पे आरटीपीसीआर बढ़ाएं। ये तीन मेन जो चर्चाएं हुई। चौथा, हमने ये डिस्कस भी किया कि क्या हम तैयार हैं, अगर मान लीजिए कोई वेव आता है फिर से तो क्या हम तैयार हैं। तो अवश्य हम तैयार हैं। खुशी की बात है कि हर ज़िले में हर इंस्टीट्यूशन लेवल पे जो पीछे काम हुए हैं ऑक्सीजन सप्लाई को लेके, वेंटिलेटर के प्रोविज़न को लेके, आईसीयू को लेके, operation theatres, Covid wards, specialised wards, ये सारे चीज़ें हमारी तैयार है। तो सभी को ये आग्रह किया गया है कि वो उसको पुनरीक्षण करें और देखें कि सभी सही तरीके से काम कर रहे हैं। स्टाफ हमारे ट्रेंड हैं, उनको भी कहा गया है कि उनके साथ चर्चा करें लोकल लेवल पे ताकि everybody is prepared for the eventuality.